जेल से भागा भवर पाटिल, पहुचा इशान और सवी से बदला लेने जी हाँ दोस्तों सब कुछ आगे आपको बताऊंगा लेकिन आगे देखने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों सीरल गुमेकिजे के प्यार में हमने देखा तक है कि इस तरह भवर पाटिल को सब के सामने बेज़ज़त करकर उसका मूँ काला करकर उसे थपड़ मार कर जेल में दाल दिया था लेकिन दोस्तों अब आपको बताया दे के भवर पाटिल जेल से भाग चुका है और वो बदली की आग में जल रहा है और यहाँ पर भवर पाटिल ना सिर्भ इशान सवी से बलके पुरे भूसले परिवार से अपना बदला लेने वाला है वो सब को खत्म करना चाहता है भवर पाटिल सोचता है कि जिससे मैंने इतना ज़frage प्यार किया जिसको मैंने इतना ज़ारा चाहा उसे हासिल करने की हर मुम्तिन कोशिश की उसी लड़की ने जो है मुझे सब के सामने बेज़द किया और मुझे जेल बेज दिया मेरी प्यार की कदर नहीं की और उसने उस मास्टर को बचाने के लिए मुझे जेल बिज़वा दिया लेकिन अब मैं किसी को नहीं तुम यहाँ पर रहकर अपने सपने पूरे करो मैं तुम्हारे सपने तुम्हारे जो है ड्रीम्स कंप्लीट करने में तुम्हारी मदद करूँगा जिसके बाद सभी इशान से कहे दिए कि आप मेरी इतनी परवा क्यों करते हो आप क्यों मेरी इतनी फिकर कर रहे हो मैं ये शेहर छोड़ कर जा रही हूँ आपकी कल रिवा मैम से शादी है आप अपनी शादी पर ध्यान दे आप अपने फंक्शन्स पर ध्यान दे और इस तरह सवी जो है अपने इमोशन्स को यहाँ पर मारते हुए इशान को यहाँ से जाने के लिए कह दिया है लेकिन दोस्तों यहाँ पर भावर पाटिल सारी बात पूरी प्लैनिंग कर लेता है लेकिन दोस्तों एन मौके पर सब कुछ बदल जाता है और यहां पर इशान और सवी की शादी फिक्स होने वाली है और उसके दोरान जो है यहां पर जब वो इशान से बदला लेने पहुंचेंगा तो सवी इशान को डिफेंड करते हुए नजर दे देंगा और बॉम ब्लस्ट में पूरा भूसले परिवार खत्म हो जाएंगा जिसके बास सिरियल में आने वाला है टेन इयर्स का लीप दोस्तों आप यहां पर इशान मतलब के शक्ति अरोरा को कितना मिस करोंगे हमें कॉमेंट करके जरूर बताना जाते हुए हमारे चै